Exercise 6.5 class twelfth word problems हम देख रहे हैं यहाँ, जो कि बेस है मैक्सिमा और मिनिमा पर। क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है find two numbers whose sum is 24 and whose product is as large as possible. As large as possible मतलब हमें क्या बोल रहे हैं, मैक्सिमा की केस बोल रहे हैं, मैक्सिमा कंडीशन चाहिए। तो माना कि हमारे पास दो नंबर हैं जिनका सम 24 है, तो पहला नंबर हो गया x, तो दूसरा कितना हो जाएगा 24 माइनस एक्स। अब हमें क्या दिया हुआ है, इनके प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट मतलब कि x multiply by 24 minus x। अब ये प्रोडक्ट क्या हो गया हमारा, फंक्शन हो गया x का। अब ये मैक्सिमा है तो हम इसे मैक्सिमा वाली केस लगाएंगे, कंडीशन लगाएंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसका d p by d x निकालना पड़ेगा। तो हमने इसको निकाला, d p by d x निकाला, तो ये हो गया twenty four x minus x square, तो हमारा हो गया पी ऑफ एक्स। जब हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ट्वेंटी फोर एक्स का हो जाएगा ट्वेंटी फोर और एक्स स्क्वायर का हो जाएगा माइनस टू एक्स। अब मैक्सिमा निकालने के लिए हम क्या निकालते हैं, जो भी हमारा एफ डैश ऑफ एक्स आता है उसको जीरो के इक्वल रखते हैं। तो यहाँ हमारा पी डैश ऑफ एक्स कितना आ जाएगा, जीरो के इक्वल रख दिया, तो twenty four minus two x equal to zero, तो twenty four equal to two x या x equal to twelve. That means हमारे पास जो पहला नंबर हो गया वो कितना हो गया, x that is equal to twelve. तो दूसरा नंबर कितना हो गया, twenty four minus twelve that is also equal to twelve. So the two numbers are twelve and twelve. लेकिन क्या ये वाकई में लार्जेस्ट दे रहे हैं, तो हमें इसके लिए क्या निकालना पड़ेगा, मैक्सिमा की कंडीशन। तो ये कैसे निकालते हैं, f double dash x equal to रखते देखते हैं, जहां एक्स इक्वल टू ट्वेल्व है, अगर पॉजिटिव आया तो मिनिमा, नेगेटिव आया तो मैक्सिमा। Let's check it. तो d two p of x upon d x square किया तो क्या आ गया हमारे पास, जो डिफ्रेंशिएशन किया तो 24 का तो हो गया जीरो और माइनस टू एक्स का किया तो कितना बचा, माइनस टू। दैट मीन्स जो सेकेंड टाइम डेरिवेटिव किया वो आया नेगेटिव, और अगर सेकेंड डेरिवेटिव नेगेटिव होता है तो ये क्या बताता है कि ये मैक्सिमा है। दैट मीन्स ये जो मैक्सिमम के नंबर्स हैं वो कौन कौन से हो गए, 12 एंड 12। सिमिलर बेस का क्वेश्चन है, find two positive numbers x and y such that x plus y equal to 60 and x y cube is maximum. Again हमारे पास पहला नंबर क्या हो जाएगा, x plus y equal to sixty दिया तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्सटी माइनस वाई, या हम y इक्वल टू लिख सकते हैं सिक्सटी माइनस एक्स। हम कोई भी कर सकते हैं, या तो x को y के टर्म में लिख सकते हैं या y को x के टर्म में लिख सकते हैं, ये हमारे ऊपर है। अब प्रोडक्ट दिया है, प्रोडक्ट कितना दिया है, x इंटू वाई क्यूब। तो चूंकि हमने x की जगह क्या रखा है, सिक्सटी माइनस वाई, और ये हो गया वाई क्यूब। तो इससे फायदा क्या हो गया हमारे पास, ये दो वेरिएबल की जगह कितना हो गया, एक वेरिएबल हो गया। तो अब हमने y के, अ, फॉर्म में बना लिया है, तो जो p है, p is the function of y, इसको और मल्टीप्लाई कर दिया, सिक्सटी इंटू वाई क्यूब हो गया और y फोर हो गया। अब हम डिफ्रेंशिएशन भी किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, y के रिस्पेक्ट में करेंगे, that is d p y d y. तो ये हमारा कितना हो जाएगा, थ्री इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो three into sixty one eighty और y square minus four y cube.
अब मैक्सिमा या मिनिमम निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, जो फर्स्ट डेरिवेटिव होता है उसको जीरो इक्वल रखना पड़ता है। तो हमने जीरो रख दिया, जीरो रख दिया तो हमारे पास कितना आ जाएगा, four y cube equal to one eighty y square. Y square से वाई स्क्वायर कैंसिल, तो बचा four y equal to one eighty या y equal to one eighty divide by four, so it will come forty five. तो अगर y हमारा 45 है और x equal to sixty minus y था तो x हमारा कितना आ जाएगा, 15। तो हमारे दो पॉजिटिव नंबर हैं वो कौन कौन से हो गए, 15 एंड 45। बट क्या ये जो हमारा y 45 आया है ये मैक्सिमा की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है? तो इसके लिए हमें क्या टेस्ट करना पड़ेगा, सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट। तो हमने सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट किया, तो सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट किसका करना है हमारे लिए, इसका three into one sixty into y square. तो जब हम इसका करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू और आगे चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, two into three into sixty, मतलब कि कितना हो जाएगा ये हमारे पास three sixty y minus twelve y square. तो three sixty y minus twelve y square. अब y की वैल्यू कितनी है, फोर्टी फाइव रख देते हैं। तो जब हम three sixty into forty five और फोर्टी फाइव का स्क्वायर करेंगे तो फोर्टी फाइव का स्क्वायर कितना होता है, two zero two five, multiply करके दिया तो हमारे पास आंसर जो आया वो ओवरऑल नेगेटिव आया। तो जब सेकंड डेरिवेटिव नेगेटिव है that means it is a maxima. So answer is 15 and 45। Question number 15 देखते हैं। Find two positive numbers x and y such that their sum is 35 and the product x square into five y five is a maximum. फिर से पुराना ही क्वेश्चन दिया हुआ हमारे लगभग। तो x plus y equal to 35, तो हम इसको फिर से या तो x equal to 35 minus y लिख सकते हैं या y equal to 35 minus x लिख सकते हैं। मतलब कि अगेन हमारा जो प्रोडक्ट है उसमें दो वेरिएबल हैं x और y, तो उसमें से हमें एक को रिप्लेस करना है, सब्सटीट्यूट करना है। तो हमने यहाँ x की जगह क्या लिख लिया, 35 माइनस वाई का whole square into y five, इसका स्क्वायर किया तो 35 का स्क्वायर हमारा कितना हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फाइव का twenty five, one two two five, a square plus b square minus two a b that mean seventy y और इंटू वाई फाइव। इसको भी मल्टीप्लाई कर देते हैं तो one two two five y five, y five and y two y seven and seventy y six. ये हो गया हमारा पी ऑफ वाई, ये हमारा क्वेश्चन बन गया, प्रोडक्ट बन गया। अब हम इसका डेरिवेटिव निकालेंगे। तो पहले तो फर्स्ट डेरिवेटिव निकाला, तो जब फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे तो फाइव ये आगे आ जाएगा, इस पे वाई पे फोर की पावर आ जाएगी, फिर सेवन वाई सिक्स हो जाएगा और ये सिक्स आगे आ जाएगा तो सिक्स सेवन या फोर्टी टू, तो four two zero y five. अब हम इसको रखेंगे फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल, जैसे जीरो के इक्वल रखेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा, seven y six minus four twenty y five और five into twelve twenty five y four equal to zero. Common क्या आ रहा है यहाँ से, वाई फोर और सेवन भी कॉमन आ रहा है, तो सेवन वाई फोर कॉमन लिया तो यहाँ बचेगा केवल वाई स्क्वायर, यहाँ बचेगा माइनस सिक्सटी वाई और यहाँ बचेगा eight seventy five equal to zero.
अब हमें यहाँ से y की वैल्यू निकालनी है, तो हमने मिडिल टर्म स्प्लिट किया, तो 60 को किस तरीके से तोड़ें कि इनका प्रोडक्ट 875 आए, तो 35 एंड 25, 35 इंटू 25 875 और 35 25 60। Y कॉमन लिया, y माइनस थर्टी फाइव, यहाँ से 25 कॉमन लिया, y माइनस थर्टी फाइव, तो हमारे पास दो वैल्यू आ गई, या तो y 35 है या y 25 है। तो वैसे ही अगर y 35 है तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा, 0, मतलब कि हमारे पास दिया था दो का सम, तो x इक्वल टू जीरो हो जाएगा, तो ये आंसर क्या आ जाएगा, 0। तो हमारे पास आंसर मैक्सिमम आ पाएगा नहीं, तो y की वैल्यू जो 35 वो हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अब y इक्वल टू क्या करेंगे, 25, तो अगर y इक्वल टू 25 है तो x की वैल्यू क्या होगी, 10। तो हमारा जो टू पॉजिटिव नंबर्स हैं वो क्या हो जाएंगे, 10 एंड 25। क्या इस पर ये पॉजिटिव मैक्सिमम है? इसका टेस्ट हम कैसे करते हैं, जो फर्स्ट डेरिवेटिव था उसका भी एक बार डिफरेंशिएशन करेंगे और अगर आंसर नेगेटिव आया तो वो मैक्सिमा होगा। तो फर्स्ट डेरिवेटिव हमारा कहाँ तक आ चुका था, आ, यहाँ, ये हमारा चुका था। इसका भी डेरिवेशन करते हैं, डिफरेंशिएशन करते हैं, तो 6 आगे आ जाएगा, सिक्स सेवन जा forty two y five, forty two y five, ये फाइव आगे आ जाएगा, two one double zero y four, और ये फोर आगे आ जाएगा तो two four five double zero y cube. अब y की वैल्यू क्या रख दें, 25, तो हमने y की वैल्यू 25 रख दी, जहाँ जहाँ y है वहाँ मैंने 25 रख दिया। अब यहाँ से सबसे पहले आप देख लो जो कॉमन आ सकता ले लें, तो यहाँ से हमने 25 पे 4 की पावर कॉमन ले ली, तो हमारे पास कुछ डाटा बचा, और जब हमने कुछ सॉल्व किया तो हमारे पास जो आंसर आया वो कितना आया, नेगेटिव, और negative multiply by positive is equal to negative. That means second derivative जो आया है वो टोटली नेगेटिव आया है, दैट मीन्स ये जो आंसर है वो मैक्सिमा है। तो हमारे दो आंसर क्या क्या हो गए, 10 एंड 25। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। Find two positive numbers whose sum is 16 and the sum of whose cube is minimum. अब दो नंबर जिनका सम 16 है, तो पहला हमारा हो गया x, तो दूसरा क्या हो जाएगा 16 माइनस एक्स, और क्या दिए इनके क्यूब का सम होना चाहिए मिनिमम, अब मैक्सिमम नहीं चाहिए मिनिमम चाहिए है, ठीक है। तो सम को हमने डिनोट किया है एस से, तो एस हो गया हमारा x cube plus sixteen minus x का होल क्यूब। अब D S by D x किया, मतलब इनका डिफ्रेंशिएशन किया विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो एक्स क्यूब का हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, और सिक्सटीन माइनस एक्स का करेंगे तो पहले तो क्यूब का करेंगे तो आ जाएगा थ्री इंटू सिक्सटीन माइनस का होल स्क्वायर, फिर सिक्सटीन माइनस एक्स का करेंगे तो zero minus one that is minus one, इसका मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया D S by D x three x square minus three into sixteen minus x का होल स्क्वायर। अब फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रख देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा three x square is equal to three into sixteen minus x का होल स्क्वायर। थ्री से थ्री कैंसिल, दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लेते हैं तो एक्स का आ जाएगा और यहाँ plus minus sixteen minus x आ जाएगा। एक्स इधर चला गया तो कितना हो जाएगा two x equal to sixteen या x equal to plus minus eight.
अब यहाँ देखें सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट देखें तो d two s upon d x square किया तो सिक्स एक्स माइनस हमारे पास क्या था ये थ्री एक्स स्क्वायर माइनस ये था, तो थ्री एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्स एक्स, और इसका कितना हो जाएगा टू आगे जाएगा तो थ्री टू जा six into sixteen minus x, six into sixteen minus x, और अगेन सिक्सटीन माइनस एक्स का मल्टी डिफरेंशिएशन करेंगे तो सिक्सटीन का जीरो माइनस एक्स का माइनस वन, तो हमारे पास कुल आंसर कितना आ गया six x plus six into sixteen minus x. इसको ब्रैकेट ओपन करें तो सिक्स एक्स या नाइन्टी सिक्स और सिक्स एक्स माइनस का प्लस से माइनस कैंसिल, टोटल आंसर आ गया कांस्टेंट, वो भी पॉजिटिव। अब जब सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव आता है तो वो कैसे होते हैं, minimum, that is minimum value हमारी आ गई। अब आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 18 थोड़े से अलग तरीके के क्वेश्चन है। A square piece of tin of side 18 centimeter is to be made into a box without top by cutting a square from each corner and folding up the flaps to form the box. What should be the side of the square to be cut off so that the volume of the box is the maximum possible? तो सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं, उसके बाद सॉल्व करेंगे। हमारे पास एक स्क्वायर सीट दी है जिसकी डायमेंशन क्या है, लेंथ 18 सेंटीमीटर, विड्थ भी 18 सेंटीमीटर। केवल एक पेज है, मतलब हमारे पास एक पेज है। अब हमें माना कि एक स्क्वायर है, इसको हमें क्या करना है, इसको फोल्ड करना है कुछ इस तरीके। अगर हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तो हमारे पास एक बॉक्स बन जाएगा जिसका टॉप नहीं होगा। तो स्क्वायर को जब बॉक्स बनाना होगा तो फोल्ड करने के लिए हमें कुछ हिस्सा काटना पड़ेगा कॉर्नर से, ताकि वो आसानी से फोल्ड हो सके। अब कितना हिस्सा काटें, तो हमने माना कि जितना हिस्सा यहाँ से काटा उतना ही हिस्सा चारों कॉर्नर से काटा, वो कितना काटा, एक्स हिस्सा काटा। अब जब हम ये एक्स हिस्सा काटेंगे तो ये एक्स हिस्सा ऊपर आ जाएगा, एक्स हिस्सा ऊपर आ जाएगा, दैट मीन्स उसकी हाइट हो जाएगी एक्स। किसकी, जो क्यूबॉइड बनेगा हमारी, उसकी हाइट हो जाएगी एक्स। अब इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, टोटल थी 18, एक्स यहां से कट गया, एक्स यहां से कट गया, तो 18 माइनस टू एक्स। सिमिलरली ये भी 18 था, एक्स यहां से चला गया, एक्स यहां से चला गया, तो इतना हो गया 18 माइनस टू एक्स। अब क्यूबॉइड का volume क्या होता है, length into width into height. तो लेंथ हो गई 18 माइनस टू एक्स, विड्थ भी हो गई 18 माइनस टू एक्स और हाइट हो गई एक्स। तो हमारा volume ऑफ क्यूब कितना हो गया, V equal to length into width into height.
अब इसको सॉल्व कर दें अगर अपन तो 18 का square 324, 2x का square four x square minus two a b मतलब 18 टू या thirty six into two seventy two x और यहाँ x है, x का पूरे मल्टीप्लाई किया तो four x cube minus seventy two x square और plus three two four x, ये हमारा आ गया volume का फॉर्मूला। अब हमें क्या निकालना है, rate of change of volume with respect to side. तो d v by d x किया तो कितना आ जाएगा, थ्री फोर जा twelve x square minus one forty four x और ये थ्री ट्वेंटी फोर। अब इसको हम क्या करेंगे, इसके लिए अब हम फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो रखेंगे, d by d x equal to zero करेंगे तो twelve x square minus one four four x plus three two four equal to zero, यहाँ से ट्वेल्व कॉमन आ गया तो हमारे पास बचा x square minus twelve x plus twenty seven. Middle term split की तो हमारे पास बचेगा और हमने सॉल्व किया तो x minus three into x minus nine equal to zero, that means x की दो वैल्यू आ गई, एक थ्री और एक नाइन। अब अगर हम यहाँ नाइन की वैल्यू का एक्स नाइन होता तो अगर ये एटीन था और eighteen minus two x, nine और नाइन कट कर दिया तो क्या बचा, जीरो, मतलब लेंथ हमारी कितनी बचेगी, जीरो, तो जो कि पॉसिबल ही नहीं है। That means nine we can not accept, तो एक्सेप्टेबल वैल्यू इज थ्री। तो हमारा आंसर क्या हो गया, थ्री। यहाँ से भी थ्री, यहाँ से भी थ्री, यहाँ से भी थ्री और यहाँ से थ्री। अब क्या हमारा आंसर maximum आएगा, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट करेंगे। सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट किया तो सेकंड टाइम डिफ्रेंशिएशन किया किसका, twelve x square minus one four four x का, तो इसका हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स और इसका हो जाएगा माइनस वन फोर फोर, बाकी उसका कॉन्स्टेंट का हो गया जीरो। अब एक्स इक्वल टू कितना है आपका, थ्री, तो पुट कर दिए थ्री, तो ट्वेंटी फोर थ्री जा seventy two minus one four four, that is answer आया नेगेटिव अगेन। सो टोटल जो आंसर आया हुआ है negative, that mean it will have maxima. फिर से सेम क्वेश्चन ही है। अभी हमारे पास एक rectangular sheet थी, अब हमारे सॉरी square सीट थी, अब हो जाएगी rectangular sheet. इस क्वेश्चन में हमें दिया है rectangular sheet में एक टिन का टिन की शीट है जिसकी लेंथ है 45 सेंटीमीटर और विड्थ है 24 सेंटीमीटर। इसको भी हमें क्या करना है, कॉर्नर से फोल्ड करके क्या बनाना है, पिछले क्वेश्चन जैसा एक क्यूबॉइड बनाना है जिसका top नहीं है। तो यहाँ से भी मैंने x कट किया, x x x कट किया, तो अभी ये ट्वेंटी फोर्टी फाइव था तो अब कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव माइनस एक्स और x forty five minus two x. ये ट्वेंटी फोर था तो हो जाएगा twenty four minus two x, और हाइट कितनी हो जाएगी, जितना फोल्ड किया that means ये वाली लेंथ, तो हो जाएगी एक्स। तो इसका volume क्या हो जाएगा, वही length into width into height, that means forty five minus two x, twenty four minus two x into x. सबसे पहले तो हम v को सॉल्व कर लें, तो 45 और 20 इसको सॉल्व किया तो हमारे पास कुछ मल्टीप्लाई करने के बाद आंसर आ गया कितना, Four x cube minus one thirty eight x square plus one zero eight zero x. ये हमने इसको सॉल्व कर लिया, एक इक्वेशन में बना लिया। तो ये हमारा जो volume है वो क्या है, x का फंक्शन है। अब अगर हम इसकी rate of change of volume निकालें विद रिस्पेक्ट टू साइड, तो क्या आ जाएगा, d b by d x, कितना आ जाएगा, twelve x square minus two seventy six x plus one zero eight zero. अब वैल्यू निकालने के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव जो आया है उसको जीरो के इक्वेट कर दें। यहाँ से हमारे पास ट्वेल्व कॉमन आ गया, तो हमारे पास बचा x square minus twenty three x plus ninety equal to zero. अब ट्वेंटी थ्री को मिडिल टर्म स्प्लिट कर दें तो क्या आ जाएगा, x square minus eighteen x minus five x plus ninety. That means x की वैल्यू एक आ गई एटीन, एक आ गई फाइव। अगेन अगर मैं यहाँ से eighteen eighteen two times cancel कर दूं तो twenty four minus thirty six that is answer negative, जो तो पॉसिबल ही नहीं है। That means हमारी जो एक्सेप्टेबल वैल्यू है वो क्या है, x इक्वल टू फाइव। तो square of side जो कट कर रहे हैं वो क्या है, पाँच सेंटीमीटर का square हम हर एक कॉर्नर से कट करेंगे। अपना आंसर चेक करना है कि ये मैक्सिमा है या नहीं, तो क्या करते हैं, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट। तो हमारा फर्स्ट डेरिवेटिव आया था कुछ ये, इसका सेकंड डेरिवेटिव करेंगे तो कितना आ जाएगा, twenty four x minus two seventy six. X equal to five रखा तो one twenty minus two seventy six, that is answer negative. Next question देखते हैं, question number nineteen. Show that of all the rectangles inscribed in a given fixed circle, the square has the maximum area. मतलब कि जो सर्किल है उसके अंदर जितने भी रेक्टेंगल होंगे उनमें से अगर एरिया maximum है तो रेक्टेंगल square होगा, ये हमें प्रूव करना है। तो माना कि एक सर्किल है जिसका रेडियस है स्मॉल ए, इसकी लेंथ है एल और विड्थ है बी रेक्टेंगल की, जो कि सर्किल के अंदर inscribed है। रेक्टेंगल हमने माना पी क्यू आर एस और इसका सेंटर माना ओ। अब सबसे पहले तो हमें बताना है एरिया, तो एरिया निकालना पड़ेगा और एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू विड्थ। फिर वही बात, यहाँ दो वेरिएबल आ गए और दो वेरिएबल हमारे लिए प्रॉब्लम करेंगे तो हम इसको एक वेरिएबल में कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले ट्राइंगल लेते हैं एस क्यू आर और हम एल और बी में रिलेशन निकाल लेते हैं। तो ए रेडियस तो सर्किल की कांस्टेंट है, तो ये डायगोनल जो है वो कितना हो गया, ए और ए टू ए, तो हमारे पास कितना आ गया, टू ए का whole square equal to L square plus B square, that means two A square equal to L square plus B square. तो बी square equal to कितना आ जाएगा, टू का four A square minus L square, तो B equal to under root four A square minus L square. तो जो हमारा एरिया का फॉर्मूला था लेंथ इंटू विड्थ, यहाँ हमारे पास एल ज्यों का त्यों रखा और बी को क्या रख दिया, under root four A square minus L square. A constant है, अब केवल कौन सा वेरिएबल बचा, एल, मतलब कि केवल एक वेरिएबल बचा। अब हमें क्या निकालना है, D A by D L. जब D A by D L किया तो यहाँ दो प्रोडक्ट हैं, तो पहले फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन, दूसरा फंक्शन ज्यों का त्यों, प्लस दूसरे फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन, तो दूसरे का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या होगा, पहले रूट का करेंगे तो रूट का क्या होता है one upon two root into जो भी रूट में होता है। फिर इसका करेंगे तो क्या आएगा, फोर स्क्वायर का कांस्टेंट और माइनस एल स्क्वायर का माइनस टू एल, और पहला फंक्शन एज अ टेस्ट। तो हमारे पास जब सॉर्ट आउट किया तो क्या आ गया, D A by D L कितना आ गया, ये तो ज्यों का त्यों रहा root four A square minus L square, और ये कितना हो गया L into L L square minus आगे आ गया तो माइनस, और टू से टू कैंसिल, तो ये आ गया हमारे पास L square upon under root four A square minus L square. ये अपॉन वन चल रहा है, एलसीएम लिया तो इधर क्या आ जाएगा four A square minus L square equal to L square और L square upon four A square minus L square. अब इसको पूरे को इक्वल रख दो किसके, जीरो के फर्स्ट डेरिवेटिव को, तो हमारे पास कुछ under root four A square minus L square equal to आ गया, ये इधर चला गया तो मल्टीप्लाई हो गया, तो four A square minus L square equal to L square, L square वापस इधर आ गया तो कितना हो जाएगा टू एल स्क्वायर, तो एल इक्वल टू कितना आ गया under root two into A, तो लेंथ की वैल्यू कितनी आ गई रूट टू ए। अब इस लेंथ की वैल्यू वापस कहाँ रख दें, इधर जो बी की वैल्यू थी, तो जब हम यहाँ वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा four A square minus root two A का होल स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा टू ए स्क्वायर, तो four A square minus two A square, तो कितना आ गया रूट टू ए स्क्वायर, तो ए बाहर आ जाएगा तो रूट टू ए, मतलब लेंथ आ रही है रूट टू ए और विड्थ भी आ रही है रूट टू ए। कब की बात हो रही है, maximum एरिया के केस में, दैट मीन्स लेंथ और विड्थ तो सेम है, और लेंथ और विड्थ तो सेम है, दैट मीन्स व्हाट, जो, अ, रेक्टेंगल है वो क्या हो गया हमारा स्क्वायर बन गया, जो हमारी ये कंडीशन प्रूफ हो गई। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 में हमें करना है show that of all the rectangles inscribed in a given fix circle, यही तो हमने अभी किया हुआ, हाँ इस तो हमारे पास क्या आ गया रूट टू ए आ गया, तो एल इक्वल टू बी आ गया था पिछले क्वेश्चन में। अब हमें प्रूफ भी इसका सेकंड डेरिवेटिव ही करना था, सेकंड डेरिवेटिव हम करेंगे तो कुछ इस तरीके से चलेगा।